अच्छा जी आज आपका है लेक्चर नमबर फाइफ ठीग है प्रिविएस लेक्चर में हमने कलर त्योरी को देखा था ठीग है कलर त्योरी एगर आपको याद हो तो कुछ नहीं आये वैसे और लेक्चर मेंने लेट अपरोड किया है तो कायमी लेक्चर में देख ली जन्दी में दी जन्दी में थिbar हो यहां पर हमारे पस पर्मिल फील होटा है थीक है यह कर शुट परकी सब्सक्विकर करें हैं इन तेनों के combination इन दो को मिलाओगे गरी बनेगे और वर इसी तagnar के पर प्रिमड़री के combination भर छो इसको मिलाओगे घर सकते तर्चर्षी त्रिव बनेगे तर्फ इसको मिलाओगे तुद इसको भी आपके पास आई जाता है है आप लोग तो एनलोग कलर होती है यह दातर अदीयंट में यूज किया जाता है आप ऐसे सेम खला कंट्रास्ट अपनी ब्रैंडिंग में यूज कर सकते है यूज तो कलर की पूर्णिटी एड़ करते हैं डू टॉन में दो कलर्स आ जाते हैं ट्राइटॉन में तीन कलर्स आ जा जाते हैं तो आप लोंगों को पता लगता है कि क्लाइट ने मेंचिन कि होता है कि रॉयर्टी इंडेक्श्री मिंस्ट्री स्रा के वारे जोस करते हैं तो उनका मतलब कलर्स से होता है ठीक है तो यहां पर कुछ मीनिंग्स आ जाते हैं तो फिर हमने सोरी यह देखा था एक पूरा चार्ज से बनाता है इंफोग्राफ ठीक है के मिनिंग है अनलोक्स कलर सारे कलर से कंपनीमेंटरि मतलब डबल कंपनीमेंटरि मोनोफळों सारों उको यूज करते हुए लोगोस में कलर फिलाप किये हैं आपको दखाने क्रिए कि इन कलर को यूज करके आपके पास इस तरह की जियर्ट बनती है आप एक जब ही यहां पर वाइट हो जाता है या ब्लू भी हो सकता था इस तरह को बाइश ने ने अच्छा है बन सकता था ठीक है तो अभी हम जाते हैं आगे पिर हमने यहां पर क्रॉप टूल परस्पेक्टिव यह चीज़ देखी थी और यह चीज़ें देखी थी शायद में च्छिब ने करवाया था मैंने वायर फ्रेम नहीं करवाया ना यह कुछ तूल के थे बिलकुल असान से तूल नहीं है ठीक है तो अभी हम देखते हैं कि वायर फ्रेम वायर फ्रेम क्या होता है हमारे बस ठीक है मैं इसको क्लोज करता हूं यह डॉक्मेंट क्रिएट करता हूं अच्छा यह देखें मैं कल हम second class में हमने एक की थी create post Fiverr की gig के लिए create की थी देखें तो यह मैंने colors इतने वोस त्रच के इसलिया रखें कि यह दूर से जब आपकी gig image देखी जाना तो यह एकदम focus रहे ठीक है, फुल रिस्पॉंसिव वर्डपैस वेबसाइट तो यह हमने वैसी को उस दिन ग्लास में क्रियेट की थी, सेकंड ग्लास में, देखें, कलर्स जतने अच्छे होंगे, टेक्स्ट उपर वाइट यूज किया है तो बेतरी लगा है, डीडे में लेगी तो अब हम यहां ह西 Kas,यां बहुता है क्यों जमें नेखने और नाविया टॉतावन है कि अब शियुक्सकास् सिङुलफ को वयारना था, जाता है , छातल व्यक्ति करें कि। जूछ जूछ पहीं अपनर्फ ही इसमी इसम데 चीज की और इमीज़ीस होती है क्विर्वन शचर्टिक्ष प्हूंता हुता है है उसमें कांभी और इमिजाज़ीन मेंग단 allora सिर्फ टेक्स्ट होता है और इमेजिस होता है ठीक है अब यहां पर देख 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 मेगजीन को सर्च कर रहते हैं किसी भी तो यहां पर जैसे हमारे पास यह मेगजीन आ रहा है इसके लगजीन ले ले लेते हैं अच्छा यह मेगजीन है हमारे पस इसमें आप देखे हैं तो आपके पस टेक्स्ट एंड इमेजेज जूज रही है और कुछ मनी ज़ादा डिजाइद नहीं होता है डिजाइन के लावा आपके पास इमेजेज़ टेक्स्ट का बहुत बनाओ लेख्जिंग का इंटरफेस डिजांग करो या तो आप मेगजीन का इंटरफेस डिजांग करें सबसे हमें को वायर फ्रेंड करना पड़ता है थाओ, हम यहां पिर देखते हैं, एक यृफसे हैं का वायर फ्रेम केसा होता है? विब्साइट का वायर फ्रेमまだमेश मीश्थम के आरहा है रारी में तुर आरा है वायर फ्रेम में है हम प्रकमोर हम यहां पहना पर sous Schw не यहां Podcast आmerce है यह जो क्रास वली शेप होती है इसका मतलब होता है कि यहां पर इमिज लगेगी क्या लगेगी इमिज लगेगी ठीक है तो यहां पर हम देख लिए यह पूरी वैबसाइट का वायर फ्रेम में जस्ट एक टाफ सा स्ट्रक्चर होता है कि इसको हम कैसे बनाएंगे ठीक है यह है यहां लोगो लगेगा क्रास वाली जगा पर यहां पर कोई बैनर इमिज लगेगी इधर भी डिफ्रेंट साइज की इमिज लगेगी ठीक है तो जब भी आपकी मोबाइल एप की यूजर इंटरफेस बनाया जाता है कोई साफ़वेर बनाया जाता है यह वेब अप्लिके है ख्रास। का मतलब यह होता है कि यहां पर नहीं लगेगी ठीक है डान कील की ब्लगव हो सकते हैं यहां ऱैप्ली कि पुर यहां तकिसी भी साइज मे इंट सब्क्रक्शक्रon है जाए कंब साइधी ह Talking जएक। इसगा है जो कि मेन आपस यहां पर साइग है नहीं खाइद अ यहां पी आता हूँ ना मैं फ्राइब यह जाता हूँ हम देते हैं कि यह एक्षा इमेज है उठाएं किसी भी वायर फ्रेम की पर आप जाकर रखेंगे तो इमेज उसके इने इत्रमेटीक लिए फिट हो जाएगी यह देखें यह जाकर प्लेस की अच्छी और यह प्लाने फोटोशॉप में नहीं था यह अभी फोटोशॉप में एड किया गया ठीका अप्लाने फोटोशॉप में यह जो निव वरजिन आरे हैं यह आपकी मी लगी फाइजांपल मैं कहता हूँ कि मैंने यहां पर में लगानी है तो मेरी मिज खुदब खु मैंने रेसेजिं़ थारे Jim लोगो लगाने ये 1750 अड़ सागय ltb जी जी फिक्चर नहीं फिक्चरह उसे और शीजुनकर चाहिए लाइख में देड़ी पिक्च्चरि उस वरि republican के यिदिधा लगे उसे पनी साथि ठीक है लाइख постав लिए 1 को देखो मैं इमिज को बड़ा करना चाहते हुआ तो आप आप तो आप देखो में इमेज को बड़ा करना चाहते हैं तो आप आप अप ठीक है, समझ आगी, आज अवेस आप पीछे जाएंगे, बैट चीजिए आपके, बाले की, ठीक है जी, दो दो तो उसकरिया अवेस, तो वायर फ्रेम का मकसद सर्जेस्ट यह होता है, कि जब भी आपको कोई भी, नियूस्पेपर, मैगजीन, वेब पॉलिकेशन, आपके पास इंड्रॉड एप का यूजर इंटरफेस आगया, कोई भी आगया तो आप उसके लिए वायर फ्रेम को यूज़ करते हैं, यह जो ट आपके लिए आपके पास क्या चीज़े हैं, यह यूज़ की जाती है, फेस एडिटिंग, और पिक्चर एडिटिंग से रिलेटर नहीं सारे टूल्स ठीक है, तो सबसे पहनी जो चीज़ आपके पास है, यह स्पॉर्ट हीलिंग टूल्स यह डिजाइनिंग मींस के आप जो चीज़ें डिजाइन करते हो, फ्लायर्स और इन चीज़ों में यूज़ नहीं होती है, यह जस पिक्चर एडिटिंग से रिलेटर है, तो इसको आप तब भी यूज़ कर सकते हो कि अगर आपने फ्लेटिंग करनी है, या पिक्चर कोई इसको इडिट करनी है, ठीक है, फाइड जाम्पल जी मैं कहता हूं कि मेरे पास यहां पे एक इमिज है, जहां पे हम लेते हैं, मेरे पास एक इमिज है, यहां पे हम लेते हैं, मैंने बहुत किसी जमाने में ग्रिएट की थी, अब फाइज़म्पल जैसे आप पर आप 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 आपर यहां में भी सर्वेशे आप आप है के भी सर्वेशेस आप आप के श्र्वैजओ कम लिज़ा जो करते हैं लोगते हैं पर अब फाइजु एभा उख निए पर एपोरा किसे आप करते हैं हैं और अब हम करुछra के स्किने सपाइड इसमें brush का size आप यहां से increase भी कर सकते हैं और decrease भी कर सकते हैं आपकी मर्जी है जतना को चाहिए अपना रख लिए ठीक है अगर आपके जो यह pimples होगे रहे हैं यह चोटे हैं मतलब छोटे size के हैं ठीक है तो आप इसको कम size में रखो अब यह काम किसमा करता है जैसे for example यह आप पर क्लिक किया तो यह आपके पास remove हो जाती है ठीक है जैसे हमने कल use किया था जैसे हमने उसमें content aware यूज किया था ठीक है तो content aware में क्या हो रहा था कि side area से pixel match करके उस रखो को fill कर रहा था तो इसी जना spot यह यह होता है कि side area से pixel match करके उस जगह को fill कर ले था ठीक है साथ ही हमारे पास healing brush tool है healing brush tool क्या करता है यह clone करने के लिए use किया जाता है for example मैं click करूंब यह work नहीं करेंगा ठीक है करेंके alt click use करेंगे to define a source point to be used to repair damage ठीक है तो यहां से मैंने source copy कर लिया मैं इस जगह का जो भी source है दूसरी जगह को source से replace कर सकता हूं ठीक है मैं click कर रहा हूं वहां पे आपके पास plus का symbol आ रहा है जो brush वाली चीज़ है जगह है वो plus वाली symbol से replace हो ठीक है यह देखें तो यह इस लिए use किया जाता है उसके बाद आपके पास यहां पे दो चीज़े एक है sample एक है pattern ठीक है ठीक है नए Photoshop के अंदर आपके पास यह कुछ patterns है अपनाने Photoshop में जो थे उसमें different patterns है अभी यह नए Photoshop आ रहे है उसमें आपके पास different patterns है ठीक है तो फिल वक हम sample से ही काम करते है ठीक है pattern की दुरूर की है ऐसा हम pattern की पिताता हूं को उसको अपने designs के अंदर आप लोग कैसे use कर सकते हैं ठीक है इस selected जगह को उठा के आपके ही पे प्लेस कर सकते हो ठीक है तो यहाँ पर दो चीज़े है source and destination ठीक है destination का मकसद करते है कोई भी selected portion किसी दूसरी destination पर शिफ्ट कर सकते हो ठीक है अगर मैं आज भी knowledge है तो source में क्या होता है यह selected portion है is selected portion की जगह में किसी दूसरी जगह को replacement कर दूं कि दूसरे source से replace कर तो यहां पे मैं जो selected portion है इसको मैं उठाऊँगा ठीक है किसी भी दूसरी सोर्स से इसको replace कर सकता हूँ ठीक है और से मज़े की बात ही है कि जब यह आपको replace करता है तो यह उसके colors के साथ उसको merge कर देता है ठीक है तो इसका यह advantage आपके पास है ठीक हो गया आगे जाते है content aware tool यह भी source की ही तरह काम करते है यह आपने जगा select की इसको किसी दूसरी जगह बठा के किसी दूसरी destination पर रखते है ठीक है यह दोनों टूल्स में आपके पास same work करते है अच्छा जी आप आते हैं red eye tool में red eye tool अगसर रुकात आप लोग जब अपनी अंधेरे में images वेरा लेते हो तो red circle से आपकी image के अंदर आ जाते है तो just आपने क्या करना है red circle को highlight करना है तो वह जगह red portion आपके पास आएगा grey color से replace हो जाती है ठीक है तो यह जाते है जिसे red color था मैंने इसको थोड़ा सकी है तो यह जो red color था उसके साथ यह grey color को replace कर लेता है ठीक है तो यह simple सी चीज़ें थी 4-5 अब यह editing कैसे कर लिए है यह हम brushes को कर लिए तो फिर आम इसकी तरफ आते हैं कि आपने editing कैसे कर लिए है अब आ जाते हैं brushes की तरफ अच्छा अब आप लोग मुझे प्ताओ फाइजांपल यह ब्रश के साथ एक चीज़ फिल कर रहा हूँ ठीक है आप इसको फिर designs के अंदर कैसे यूज़ कर सकते हैं हाँ जी मनसर ब्रशे से आप क्या कर सकते हैं मुझे अपने क्या कर सकते हैं ठीक होगे हाँ जी वेस अच्छा जी यहां पर देखें जब आप ब्रशे को ओपन करते हैं तो आपके पास काफी सारे ब्रशे यहां पर आते हैं ठीक है मैं इसको थोड़ा सा साइज बढ़ा कर ले तो ठीक है तो यहां पर काफी सारे आपके पास ब्रशे आ रहे हैं जब आप पुनाना फोटोशाप यूज़ करते थे वहां पर आपके पास ब्रश बना वाता था कि कैसे ब्रश आपके पास बना वाता था कि कैसे ब्रश आपके जो चीज़े आ रही है 87 abstract motion brushes यह के चीज़े हैं यह मैंने इंटरनेट से डाउनलोड करके यहां पर इंस्टाल किये हैं इनको मैं अपने design में use कर सकता हूं तो हम कैसे यूज कर सकते हैं इसको आप ऐसे use कर सकते हैं कर यहां पर एक ग्सामपल मेरे पास एक image है यह मेरे पास एक image है तो मैंने एक banner create करना है using this image ठीक है तो आप कैसे use कर सकते हैं example मैं यहां पर आता हूँ motion brushes को मैं select किया, ठीक है, like, try करते हैं different brushes, just आपने single click करना और कुछ मी नहीं करना, इसको use करते हैं, ठीक है, इसके साथ हम जो color use करते हैं, ठीक हो गया, इसके उपर मैं draw color का और label create कर लेता हूँ, इसके paste tree को थोड़ा सा, हम down करते हैं, ठीक है, एक new layer लेते हैं, और आपने just care करना है, simple brush tool को select करना है, आपने single click करना है, ठीक है, आपने just single click करना है, ठीक है, आपके पास brushes बहुत सारे होते हैं, यहाँ पे मेरे पास थोड़े से brushes हैं, मैं उसको use कर रहा हूँ, ठीक है, आप मैं आपको बताऊ हूँगा कि आपने brushes download क्याने हैं, उनको use कैसे करना है, for example, आप यहाँ से कोई और brush stack करते हैं, ठीक है, मैं यह brush ले ले तूँ, ठीक है, like this, आप कोई और brush ले ले यहाँ से, ठीक है, जिसना आप अपने design इसको merge कर सकते हैं, आप उसको use कर सकते हैं, तो हमारे पास brushes काफी सारे हैं, ठीक हो गया, जैसे यह हो गया, ठीक है, like आप यहाँ पर, कोई text लेकना चाहते हैं, क्या text लेकर यहाँ पर, पताएं जी, यहाँ पर लिखते हैं, पाकिस्तान, ठीक है, यहाँ आभी हम कुछ more text लिख लेते हैं, क्या लिखेंगे, लोरियम सम्का अब हो अपतायत हैं, क्या होता है, ठीक है, अच्छा, आप इसके साथ मजीद कोई और ब्रेश उस करना चाहते हैं, ठीक है, अच्छा, इसके लाव अगर मैं कलर्स चेंज कर दूँ, तो इसके लाव आप कोई भी इसमें चीज़ यूस करना चाहते हैं, तो वो आप यूस कर सकते हैं, यहां पर कुँँए, और आप इसके अदर अपना लोगो भी यूस करना चाहते हैं, तो हम यहां पर कह करते हैं, यहां पर एक लोगो भी यूस कर लेती हैं, ठीक है, फार एक्जामपल आप चाहते हैं कि याद यह थोड़ा सा चोटे सेंज में हो, और इसको नीचे रखके आप इसमें कोई डिफेंट कलर यूस करना चाहते हैं, ठीक है, यह रेट कलर है, यह बहुत ज़्यादा, चोटा सा थोड़ा सा अफेक्ट देना हो, ठीक है, कुछ तरह भी यूस कर सकते हैं, तो सोचल मीडिया की पोस्ट जो मैंने आपको तया था यहां पर, डिफेंट सोचल मीडिया की पोस्ट थी, उन में आप इसको यूस कर स धिक है, इस में चेंज करते हैं और अच्छिक है मैं चेंज भी दर सकते हैं इसी तरह आप कोई और ब्रेश यूस करना चाहते हैं उसको भी उसकर सकते हैं ठीक है फार एक्जामपल अब मैं कहें करता हूं कि मैं यहां पर डिफरिंट ब्रेश लेता हूं कर्व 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 कर दो अब कर दो कि यंगे प्यंग नग्य मेर प्रस्ट देखिये मैंने एक offset does create के ठीक है मैं यह अदेचिक दीदी है यहाँ से बिलेता हूँ मुम्रीस से इमिश को अफ़ेट के मैंने ठीक होगा और इसी इमिज को मैं कहा करूँगा ठीक हो थोड़ा साइज अंक्रीस किया अब मैंने क्या करना है जो ब्रश में रियेट किया हूँ था उसके अंदर इमिज को उम्बेड करना है तो मैं निचे अन्छी को च्छार में रखता हूँ रखता हूँ कॉफी का है तो थोड़ा सा ब्राउन टेश रहेंगे ठीक है इसको किया और करने के बाद आप इसको थोड़ा सा रोटेट कर सकते हैं कुछ भी जा सकते हैं इसके राभा भी हाँ पर कुछ भी लिख सकते हैं कॉफी लिखना है इस पहले होते हैं कॉफी है कि अब कुछ भी आप इस तरह का क्रियेट कर सकते हैं समझ आई कर नहीं आई अब आपने ब्रशिस कहां से डाउलोड करते हैं आप जब जब गूगल पर जाएं यहां पर लिखें आप फोटोशॉप डाउनलोड फ्री कर दें ठीक है यहां पर इमिजस में अब यह आपके पास काफी साले ब्रशिस हैं ठीक है अब ब्रशिस को अब आपके पास यहां पर जो ब्रशिस आ रहे हैं जैसे काफी सारे हैं कि आपने का करना है आज गर जाके ब्रशिस पहले सर्च करने सर्च करने के बाद उनको डाउनलोड करने ठीक है डाउनलोड करने के बाद आपने इसी तरह का सोशल मेडिय को कुई मैनर हो सकता है कुछ भी हो सकता है तो आपने डिजाइन करके लाना है तो अब आप कहां से डाउनलोड कर सकते हैं फार इसमपल ये ब्रशी डाट कॉम इंग वेबसाइट है ये हो गया आलफ्रीडाउनलोड डाट कॉम है ब्रश लेवल से ठीक है ये काफी सारे आपके पास वेबसाइट है तो अब यहां पे लाइक अच्छा जी यहां वे आपके पास काफी सारे ब्रशेज हैं ठीक है आपने कहा करने है जा सिंप्लीन को डाउनलोड करना है ठीक है डाउनलोड करके ट्राई करना है अब डाउनलोड करके आप इसको कैसे यूज़ कर सकते हैं फार इसमपल मेरे पास ये एक ब्रश है मैं सिंप तुमारे पास brushes पढ़ेए हैं, दिख उढ़ार है इस तरह का एकन होगा, आप में डबल क्लिक करना है तो आपके पास Photoshop खुल जाएगा, और Automaticly आपके यहां पे brushes का पूरा folder, यहांपे इस तरह का आप आपने आप यहां पास, पेंट टेक्च्च्च्च्च्च्च्च है ठीक है, जैरे मैंने सिंगल क्लिक किए, फोटीशाब open हो गया, ठीक है, अब मिं यहां पर आता हूँ, जी देखें, फ्लोट, पेंट टेक्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च यह मेरे पासा रहा है, इस तरह का फेक्ट है मैं है उसको golden size increase कम करते हैं कि इस घुद्ध की यह इस तरह यह उन स्वेकि यह आप लेता हूं तो हमेशा जब भी ब्रश extend काम करें तो हमेशा नियू लेकर आप लोगों ने काम करने हैं ठीक है ये कर लिया इसको हम नीचे रखने हैं अब इसको हम कैसे यूज कर सकते हैं जी मैं कहता हूँ हूँ कि मेरे पास यहां पर एक image है ये एक image है ये है ठीक है मैं इस image को थोड़ा साइब मैंने इंक्रीज किया तो मैंने ये किया गए मैंने नीचे रखे और इसके बाद मैं इसको पर इसका mode गएरा चेंज कर गए दिफरेंट एफेट्स क्रेट कर सकता हूँ ठीक है image को ये अछी नहीं है हम कोई गारी और ये लियते हैं झाल झाल अच्छ यह फार इजम्पल मेरे पास से एक इमीज है मैं यहां से एक डिफरेंट एफेक्ट क्रियेट करने है आपने तो आप उसमें क्रियेट कर सकते है ठीम और उसी को मुल्टीपल में किन वर्ट करना चाहते है जो भी करना चाहते है उपर टेक्स लिखने है ठीक है फिर अश्रान को लृषा करने निफारें दो है के तो श्राइब करता जाओंगा आप रों किस थाना शंबश भी नहीं आए-टीजाओं-टीट कर जाकर क्या करना है, different brushes को try करना है, ठीक है, download करना है, download करने के बाद उनको just simple install करने, just single click करेंगे तो आपके पास install होके आ जाएगी, ठीक है, तो उसके बाद आप लोगों ने खाया करना है, different images को पर try कर सकते हैं, images नहीं है, तो आप जैसे हमने वो एक coffee वाला create हिया था, ठीक है तो उधर जाकर उसको उस तरह भी create कर सकते हैं, ठीक है, इस तरह की कोई चीज create कर सकते हैं, इसके अलावा आपने social media की post बनानी है, तो इस तरह की चीज भी बना सकते हैं, आपकी मर्जी है, पर आपने क्या करना है, थोड़ा सा जाकर इंटरनेट पे explore करना है, कि आपको बाकी चीज़ें देखते हैं, बाकी हमारे पास brushes में, यहां पे mores already available है, यहां से देना चाहिए नहीं तो आप यहां से भी दे सकते हैं, और pastry और flow दो चीज़ें होती है, pastry जो होती है directly आपके, पूरी whole layers पे effect करती है, जैस मैं इसको कम करता हूँ, अच्छा भी नहीं करनी जब आप use करेंगे, हम यहां पे देख लिए दे, ठीक है, तो यहां पी whole image की उपर effect करी है, अगर आप fill के थूँ काम करेंगे तो यह आपके colors की उपर effect करती है directly, ठीक है, तो smoothening, इसकी आप increase करेंगे तो आपके पास smoothening होगी, अच्छा यहां पर हमारे पास एक बड़े मज keyboard हो means के wacom का tablet हो, यह कुछ भी हो, उसमें ऐसा होता है कि मैं यहां पे आपको दिखा भी देता हूँ, इसको करते हैं, अन्मन डालर डिजाइनस का नाम होता है, ठीक है, तो इस तरह के जो arts where आपके पास होते हैं, यह किस तरह create होते हैं, mouse पे इतनी grip नहीं होती, जिसकी अन्मन लाजमी है, wacom का, अगर आपके पास Mac, Mac है या iPad है सोरी, तो iPad के पर भी आपके पास उसका अगर price plan होगे रहा है, तो उसके साथ भी आप यह चीज़ create कर सकते हैं, कीज़े, इसमें आपके पास यह होता है, तो 12 grade में आप सिर्फ एक portion पे काम करते हैं, तो बाकी जो portion आपके पास create करना start करते हैं, तो कैसे करते हैं, आपने यहाँ पे brushes में आए, यहाँ पे आए जी, मंडाला पे आए, इसका नाम भी लिखा हुआ है, radial में भी है, parallel में है, spiral में भी है, different है, तो हम just मंडाला पे आते हैं, आप यहाँ पे कहते हूं, 12 sides, ठीक है, 12 sides ली, ठीक है, यहाँ आपने create कर ली, मैं इसका size increase करता हूँ, तो अब for example मैं, अच्छा, मैं यहाँ से brush change करता हूँ, अब अब आप for example, आप इसमें काम करेंगे ना, तो वो सारी portion में आपके पास automatic के लिए आपके पास काम होगए, ठीक है, तो इसके लिए जो tablet और pen है, वो होना लाजमी आपके पास, जब tablet और pen होता है, तो फिर आप बिल्कुल need and clean design उसको बना सकते हो, तो यहाँ पे mouse पे grip इतनी अच्छी नह भी ही कर सकते है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, तो गर जा के try कीज़ेगा, बड़े मली की चीज़ है, तो आपको उसको यूज करते हो, अधा हैगा, ठीक है अच्छा जी अच्छा नेक्स हमारे पास पैंसल टूल है पैंसल टूल फोटोशॉप के अंदर बहुत ज़्यादा कम यूज होता है ठीक है बिल्कुल सिंपल इस तरह के इसका यूज होता है फोटोशॉप में अब जब काम करते हो तो वो रैस्टर बेस होता है इसमें आपके पास एक सिंपल लाइन क्रियेट होता है लेयर के अंदर आपके पास पूरा पाथ क्रियेट होता है यह जैसे मैंने एक लाइन ड्राग किया तो यह पूरा पाथ होगा तो पाथ एडिटेबल होता है तो जब आप पैंसिल यूज़ करते हो यहां में फोटोशॉप में सिंपल सी लाइन्स ड्राउ करते हो आप इसको मजीद नोडिफाई नहीं कर सकते हैं तो इसका जो नॉर्मल जो फोटोशॉप के अंदर यूज़ है वह बहुत ज़्यादा काम है इसके लाव आपके पास एक और चीजा थी है Color Replacement Tool Color Replacement Tool इसलिए यूज़ किया जाता है कि आप Image की अंदर किसी भी Object का Color Change करना चाहते हो या अपने कपड़ों का Color Change करना चाहते हो या किसी भी किसी और चीज़ का Color Change करना चाहते हैं तो color replacement tool के दूल आप इसको change कर सकते हैं For example, यह मेरे पास एक couch इस पे cushions वेरा रखे हुए ठीक है तो मैं इसमें अपना जो foreground color है मैं इसको change करता हूँ मैं रिखता हूँ orange ठीक है औरेंज करता हूँ अब यह काम किस तरह करेगा यह जो brush साब के पास आरे plus plus symbol है यह जब आप click करते है तो यह आपके पास एक color source point select करते है ठीक है red color तो जहाँ जाए image में इसको red color मिलता है आप brush move करते हूँ तो वहाँ आए उस color को foreground color के साथ replace करते है ठीक है तो यह देखे अब यह आपके पास इस तरह का color क्यों आ रहा है क्यूंकि orange color जो है red color के साथ जब merge कर रहा है तो वह आपके पास इस तरह का fat create कर रहे है ठीक है यह हो गया मैं करता हूँ यहां पर मैं different color करते है ठीक है आप देखें आप यहां पर लेकर आएंगे तो वह yellow color को target नहीं कर रहा है क्यों नहीं कर रहा क्यूंकि आप जो brush है वह red color आपने select किया हुआ था तो उसी वीवड़ काम कर रहे तो और यह target नहीं कर रहा अपना select किया हुआ है थीक है तो यह service चोटी मोटी services आप fiber पर कर सकते हो पर यह इतनी worth rate नहीं है से आप इतने revenue इतना generate नहीं कर सेथे ठीज है तो वैसे आप कभी ज़रूत पड़ती है अपनी picture editing में तो आप यह color replacement use कर सकते है इसमें tolerance और contiguous मैं आपको पहले ही इंता है tolerance जतनी जादा होगी तो color के intensity इतनी जादा select करेगा तो contiguous, discontinuous and find edges, contiguous check है तो वह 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 reach करेगा जहाँ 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 उसको color मिलेगा जहाँ ब्लॉक के जाजाएगी वह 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 वहाँ पर targeting करेगा इसलिया हमें discontinuous select करना पड़ेगा, find edges में just single click करेंगे जहाँ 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 उसको edge मिलेगा, automatically वहाँ पर अपनी reach extend कर तर जाएगा ठीक है अच्छा जी next आपके पास है mixer brush tool, यह बिल्कुल simple सा है इसमें आप क्लिक करते हैं जो आपके पास यहाँ पे color मुझूद है और आपके जो brush selected है तो वह उसके साथ आपके पास just a card for create कर लेगे जो भी brush like करेंगे उसके साथ color को mix करके इसना card for create करेंगे जैसमें यह होता है कि आपके पास fret मीट है इस पी a butी ज्यादा करोगे तो यह ज्यादा extend क्रेंगा और जादा करोंगे कितना 8 पर्ष deduct आऐ पर्ष two क्रोडरा आजिट नहीं आनगे पर्ष आज इन elder decade कि इना वे, बोले नम्हें क्या बात हो गी अ, बहुत है, अच्छा आपकी साइमेंट ये है कि आपने तो आपने सोशल मीडिया के पोस्ट के लिए बनाना है उसमें आपने डिफरेंट पहले जाके प्रश्ट को करने मतलश दूंडने के बाद आप लोगों यह क्या करना है उसको यूज करते विए एक आपने बैनल ग्रियाट करना है ठीक है तो अब जैसे मुझे मुझे मुदस्र ने कहा था कि अगर लोगों हम यूज करें तो कैसे करेंगे तो हम एक लोगों भी यूज करते हैं कोई वाइट बेग्राउंड के साथ हुआ तो वाइट यह होता है मोस्ली वाइट नो तो किस तरह होगा मेरे पास यह लोगों है ठीक है वाइट कलर में नहीं है तो सिंप्ली आपने कहा करना है जस्ट मैजिक रेजर टूल लें टॉलरेंस इसकी जा रहा है तो आइटिंग ठीक है जस्क्लिक करेंगे होके कॉंटीजियस कौन चेक रखें यह आपके पास मेंजी में दो हुंच होगा है ठीक है तो फिर आपको सिंप्ली कहीं पर यूज़ कर सकतی है थायुक साथ यहिस्टीजियस है आप से Divakar अपने खेंगे यह दो ब сторону प्र यो इंब इंबेट करनें तो एक बर शीषस को यूज़ आपका है तो उस बेशा आप लोगों ने इसना की एक image लेनी है तो उसके आपने spot healing tool use करना है ठीक है और for example यहां पे pimples बहुत ज़्यादा है तो आप यहां सी color टिक करके brush tool को use करके आपने क्या करना है कि इसके round edges है smooth है soft corners के साथ है तो आपने simple उसको क्या करना है इसकी opacity को कम रखना है flow को भी थोड़ा काम रखके आप लोगोंने size थोड़ा से increase करके इसका आपने यहां पे यह नॉर्मली थोड़ा से retouch करना है थोड़ा से light करना है यह जो आपके pimples ने जहां पे यूज करोंके वहां से ही आप लिकार करना है color picker से अब यहां पे कर रहे हैं यहां से ही आप लोगोंने color picker लैंक हुए रेह तक आ पी है थीक है तो इसके भाद याप लोगर यूज करना चाहते हैं थो आप लोगर यूज कर सकते तो आप इस तरह बिल्कुल अपना फेस क्लीन करना चाहते हैं तो आप उसको क्लीन कर सकते हैं ठीक है और कुछ पुछने नहीं पुछना ठीक है